Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि WARRANT CASES क्या होते हैं एंड SUMMON CASES क्या होते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं WARRANT CASE क्या होता है। एक ऐसा केस होता है, WARRANT CASE एक ऐसा केस होता है जिसमें वारंट इश्यू किया जाता है। जब किसी इंसान को अरेस्ट करना होता है या फिर जब हमें उसके घर पे किसी तरह की सर्च ऑपरेशन करनी होती है, तो ऐसे टाइम पे हम कोर्ट से परमिशन ले सकते हैं कि क्या हम ऐसे कर सकते हैं, और जो कोर्ट परमिशन देता है उसे कहते हैं वारंट। एग्जाम्पल देखिए, सपोज कीजिए एक पर्सन है, इसने किसी का मर्डर कर दिया और मैं ऐसे मान लेती हूँ कि मर्डर की जो सज़ा है ना वो डेथ पेनल्टी है, तो इस केस में ये बनता है WARRANT CASE। And WARRANT CASE की जो डेफिनेशन है section two X of CrPC में दी गई है। वारंट केसेस वो केसेस होते हैं जिसमें पनिशमेंट या तो डेथ पेनल्टी हो या फिर लाइफ इम्प्रिजनमेंट हो या फिर दो साल से ज़्यादा की जेल हो। WARRANT CASE का जो प्रोसीजर है वो CrPC के चैप्टर 19 में दिया गया है, सेक्शन 238 से लेकर सेक्शन 250 तक। अब WARRANT CASE जो है वो सीरियस नेचर के होते हैं क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी जब मेजर की जाती है इन ऑफेंसेस की तो काफ़ी हैवी निकलती है। अब आप खुद सोचो, पनिशमेंट इतनी बड़ी दे रहे हैं हम, डेथ पनिशमेंट या फिर लाइफ इम्प्रिजनमेंट दे रहे हो, तो इसका मतलब उस इंसान ने कुछ बड़ा ही क्राइम किया होगा, इतना बड़ा किया होगा, तो इसीलिए ऐसा बोला जाता है वारंट केसेस ऐसे केसेस होते हैं जो बहुत ज़्यादा सीरियस नेचर के होते हैं। ठीक है, तो आपका WARRANT CASE का मतलब जो है वो समझ आ गया होगा। हम देखते हैं SUMMON CASES के बारे में। SUMMON CASES वो केसेस होते हैं जिनमें पनिशमेंट किसी ऑफेंस की दो साल से कम की होती है। ऐसे ऑफेंसेस जिनकी पनिशमेंट दो साल से नीचे होती है, केस ये वो केस यहाँ पर कवर किए जाते हैं जिनकी पनिशमेंट दो साल से कम होती है। SUMMON CASE जो है वो two clause W C R P C में डिफाइन किया गया है। SUMMON CASES वो केसेस हैं जो WARRANT CASE की कैटेगरी में नहीं आती हैं और ये पनिशेबल नहीं होती हैं। SUMMON CASE का प्रोसीजर जो है वो CrPC के चैप्टर 20 में दिया गया है, सेक्शन 251 से लेकर सेक्शन 259 तक। अब देखिए, WARRANT CASES में चार्जेस अपराधी के खिलाफ फ्रेम होते हैं, बट क्या होता है SUMMON CASES में चार्जेस फ्रेम नहीं होते हैं। और क्या होता है WARRANT CASES में प्रॉपर ट्रायल चलता है। अगर एक्यूज्ड कन्विक्ट हुआ है तो कोर्ट उसकी सजा पर उसे सुनेगी। और क्या होता है समन में, क्या होता है केस, SUMMON CASES में कुछ ऐसा प्रोविज़न नहीं है ट्रायल का, उसमें ट्रायल का जो उसमें प्रॉपर ट्रायल चलता है WARRANT CASES में। अगर एक्यूज्ड कन्विक्ट हुआ है तो जो कोर्ट है वो सजा पर उसे सुनेगी।
तो गाइस ये थी हमारी आज के आ, कुछ इम्पोर्टेंट दो टॉपिक्स। होप सो आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी then do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.